नमस्ते चच्चा नमस्ते वंस्ते थोड़ो क्या चाहिए बोलो और चच्चा गुस्य में होका हाँ मैं गुस्य में हूँ अब हमारी हो रही है खोपडी गरम कर देंगे तुझको नरम कुछ काम है तो बोलो फाल्थ की पंचा इतना तो लो बता दे रहे हैं चच्चा ये दुकान किसकी है मेरी है और किसकी है नहीं मुझे लगा चाय की है बेटा हमसे ज़्यादा चिल्ली चाली ना करो हम तुम्हारे बाप के भी बाप है जिसे हम दादा कहते समझें बता दिया है तुम्हें कुछ चाहिए तो बोलो वर्ना फुट लो यहां से ओ चच्चा कहाई गर्मा चलो एक चाय पिला दो नहीं है चाय भाई भागो यहां से अरे चच्चा दे दे ओ काय मुझे फुला रहे हो नहीं दे तो क्या कर लोगे चच्चा प्यार से मांग रहे हैं, दे दो वर्ना वर्ना, वर्ना क्या वर्ना, वर्ना कोई बात नहीं, उसमें क्या, बिना पी ये चले जाएंगी ये लो, ठूस लो है ठू, क्या बक्वास चाहे चच्चा क्या आपके पिता जी ने भी ऐसी चाही बनाई थी, या फिर लोगों को चूतिया ही बनाया था बेटा, पिता जी के बारे में ज़्यादा ना बोलो का है? क्योंकि वो चाही नहीं, कॉफी बनाते थे हमसे ज़्यादा बात ना करना साहे रे वरना गुर्दे छील देंगे तुम्हारे समझे? ओर चच्चा, क्या कर रहे हो? आ बेटा, किर्केट खेल रहे हैं, तुम भी खेल लो दिखाई नहीं देता तुमको दुकान पे बेठे हैं, चाहे बेज रहे हैं तो यह चाहे की दुकान है? नहीं, पवव की दुकान है पववा यह पववा क्या होता है? पववा नहीं जानते हो बिटुआ? नहीं दारू, सिराब, मदीरा, समझे? क्या बोल दिया, कुछ समझ में ही नहीं आया कुछ गुसा दिमाग में? हाँ, थोड़ा-थोड़ा और इससे ज़्यादा आएगा भी नहीं तुम गदो को समझाना मतलब बैस के आगे तबला बजाना है? तबला? यह तबला क्या होता है? लगता है मसीनी खराब रही होगी तभी तो तुमारे जैसे प्रोडक्ट निकले हैं एच अच्चा, जुबान समाल के बात करो अच्चा, जुबान समाल के बात करो